जब आपके घर वाले घर पे रोज बनने वाले खाने से यानि की दाल चावल सबसी से थोड़ा सा बोर हो जाए तो कुछ निया पन लाने के लिए आप उनके लिए बनाए फ्राइड राइस उसकी रेसिपी आज में लेके आई हूं तो चलिए फिर वीडियो शुरूर करते हैं सबसे पहले मैंने एक वाल राइस का लिया है इसे मैंने फ्रिश में रखाता है यह बिल्कुर ठंडे हो चुके हैं आप राइस को फ्रेश बना लीजिए उसके बाद आप इन्हें फ्रिश में रख दीजिए फ्रिश में रखने के बाद ठंडा होने के बाद एक तर्म परफ मैंने पैन लिया है और उसे मैंने गैस पे रख दिया है और उसमें मैं एड कर रही हूँ एक से डिर्चमच रिफाइंड ओईल का वेजटीबल ओईल का अब इसे हलका हलका गरम होने दे पैन को जड़ा यह हिला ले तो जल्दी गरम हो जाएगा और उसके बाद मैंने लिए है पंदरा से बीस कलिया लहसुन की जिने मैंने चॉपर में बारिक चॉप कर लिया है अब इसको इस रिफाइजिटीवल ओईल में एड करने के बाद आप इसे अच्छे धंग से हिला मिला लीजिए तीस से पैंतिस सेकिंड के अंदर ही अच्छे धंग से सौटे हो जाएगा जब आपको लगे की लहसुन जब अच्छे धंग से सौटे हो चुका है तो अब आप फटा फट एक छोटा मेडियम साइज का प्याजिस के अंदर एड कर लें और उसे भी अद्रक लहसुन के साथ अच्छे धंग से सौटे कर लें प्याज का क्रंचिनेस खत्म नहीं करना ह है उसका जो हलका सा मेटा बना होता है वहसा हमें वही फिनिश करना है दूसरी तरफ आप चिन सब्जियों को इसमें एड करना चाहते हैं उन्हें बारिक बारिक काट लें सब्जिया आप अपने चॉइस के एकॉर्डिंग लिए अवेलिबिल्टी के हिसाब से ले सकते हैं अब मैंने इसके अंदर अड़ कर रही हूं कुछ सब्जियां सब्जियों में मैंने लिए हैं गोभी गाजर फ्रासबिन और मटर मैंने इसमें शिम्ला मिर्च विडाली है पर शिम्ला मिर्च का यूज़ हम थोड़ी देर के बात करेंगे क्योंकि वह बहुत जल्दी इकल जाती है तो चलिए फिर अब इन सब्जियों को इसमें अच्छे ढ़न से मिला लेते हैं मैं इसमें फ्रोजन मटर का यूज़ कर र हलकी हलकी सौटी होने के बाद इसका करंची नहीं जाना चाहिए क्योंकि फ्राइट डाइस में वही एकदम परफेक्ट लगता है तो देखिए अब मुझे करते करते कम से कम एक बिनट हो चुका था और अब मैं इसके अंदर आड़ कर दिये हैं मैंने चावल चावल की क्व इन सबजियों के साथ हम मिक्स कर लेते हैं आप इन्हें टॉस भी कर सकते हैं आप अपने कलाकारी यहां पर दिखा सकते हैं अगर आप टॉस नहीं कर सकते हैं तो आप इन्हें मेरी तरह ही फोल कर सकते हैं और अब मैंने इसके अंदर डाल दिये हैं बारी करती हुए शिमला मिर्च अब शिम्ला मिर्च को भी हम अच्छे रंग से इन चावनों के साथ मिला लेते हैं और मिलाने के बाद आप मैंने इसके अंतर डाल दिया है नमक एक दिन स्वाद के अनुसार और उसके बाद हम इसमें एड़ कर रहे हैं सोया सॉस सोया सॉस थोड़ी बहुत डाक होती ह से कम सोया सॉस लें और उसमें 2 चमच पानी डाले हैं और आप मैं इसको इसके दर एड़ कर दिया है अब इस एच्छे अंड़ से हम मिला लेंगे मेरे चैनल पर और भी बहुत सी रेसिपी हैं जो आपको बहुत अच्छे लगेंगी उन्हें भी सुरूर विजट कीजेगा अगर आपको यह रेसिपी पसंद आ रही हो तो इसे लाइक रूप कर दीजेगा अगर आप किसी सर शेयर करना चाहते हैं तो भी आप बिल्कुल कर सकते हैं तो देखिए इस तरह से यह जो चावल हैं हमारे फ्राइडरेस हैं वह बिल्कुल बन के तयार है ये बिल्कुल से पहुंच चुके हैं कि अब हमें इनकी सर्विंग करने चाहिए तो चलिए देख वार एक पर फिर से ने अलट पलट लेते हैं और अब फाइनली जो चावल है हमारे फ्राइड रैस है देखिए वह बन के बिल्कुल त्यार है कितने केले केले चावल बने है चलिए तो अब इन पर बिल्कुल कमेंट सेक्शन में बिल्कुल दीजेगा अब मैंने थोड़ा सा स्क्यों पर स्प्रिंग आनियन डाला है और दिखी देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं खाने में इतने हिज़ा बर्दस्त हैं तो इसी एक बार जरूर ट्राइ कीज़ेगा बच्चों को जरूर खिलाईएगा फैमली मेंबर्स जरूर खुश हो जाएंगे और रोज जो आप खाना खाते हैं उससे थोड़ा सा हटके बनेगा तो सबको पसंद आएगा आज के लिए इतना ही चल दीख ने रसीपे के सब फिर आओंगी तब तक के लिए बाई बाई